चले महराशु चलते हैं, यहां कॉंग्रिस वर्किंग कमिटी के आज वर्धा में मीटिंग हुई, लेकिन सबसे खास रहा जूठा बरतन, जी हाँ, सोनिया और राहूल गांधी ने खाना खाने के बाद जूठे बरतन खुद धोई, पहले भक्ती और अब स्वच्छता का इन पर ही चल रहे हैं राहूल गांधी आज गांधी जयनती है और इस मौके पर कॉंग्रिस के तमाम नेता महराष्ट के वर्धा में हैं, अपने जूठे बरतन धोकर कॉंग्रिस ये संदेश देना चाहती है कि महात्पा गांधी के सध्धानतों का असली वारिस कॉंग्रिस ही है जूठे बरतंद होने से पहले यहां कॉंग्रिस वर्किंग कमिटी में चुनाप को लेकर रणीती बनी कॉंग्रिस के मीडिया प्रमुक रंदीब सुर्जिवालत से जानिये कॉंग्रिस की इस बड़ी बैठक में क्या हुआ पाखंडी ताकते आज सत्ता की स्वार्थ सिधी के लिए बापो की विचारधारा को अपनाने का ढोम रच रही है जबकि सच्चाई यह है कि भाजप्पा और आरेसेस नफरत बटवारे और गिर्णा के वातवरण के लिए जाने जाते हैं जिस वातवरण के चलते खुद मात्मा गांधी जी की दुखत हत्या हुई थी चश्मे को राजनितिक प्रचार के लिए उधार तो ले सकते हैं मगर उनके सिधानतों को अपनाए बिना उनके आदर्शों पर अमल नहीं कर सकते कॉंग्रेस कारे समीती ने यह संकल्प भी लिया कि खोखले आदर्शों वे दोहरे चरित्र वाले ऐसे सब समुओं और व्यक्तियों को हम बेनताब करेंगे इससे पहले राहूल गांधी ने सेबा ग्राम के हर कोने को देखा जहां चर्खा चलाय जा रहा था उतके बाद प्रात्रा सभा में भी हिस्सा लिया आश्रम के बाहर भारी तादाथ में लोग सुन्या राहूल को देखने के लिए जुटे हुए थे राहूल बच्चों के बीच गए उनका हालचाल पूछा फिर सेल्फी खिजाए वर्धा में राहूल गांधी के आज की ही तस्वीर के सियासी माईनी है लेकिस सबसे बड़ा सियासी मकसद जुटे बरतंद होने वाली तस्वीर में छिपा है राहूल गांधी बरतं के जरिये स्वच्चता का संदेश दे रही है तो पियम मोदी हाथ में जाडू लेकर स्वच्चता का सिपाही बने नजर आते है यानि जिस राह पर मोदी चल रहे हैं उसी राह पर राहूल भी है चाहे मस्ता मंदर जाने का हो या फिर रामभक्ती का राहूल हर उस पिछ पर बैटिंग करते दिख रहे हैं जिस पिछ पर मोदी बैटिंग करते हैं अब देखना ये है कि राहुल जूठे बरतंधों कर जो संदेश दे रहे हैं उस संदेश का उन्हें सियासी फायदा कितना मिलता है